नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आज हम एक ऐसे पौधे की बात करेंगे जिसका प्रयोग न सिर्फ तंत्र शास्त्र में होता है, तंत्र क्रियाओं में होता है, बल्कि इसका प्रयोग आयुर्वेद में भी होता है। और इस पौधे का नाम है काली मकोई का पौधा। आपने इस पौधे को अपने आसपास देखा होगा, आपने इसकी खट्टे मीठे फल को भी खाया होगा। मकोई का सेवन करने से ना सिर्फ आपका किडनी स्वस्थ रहता है, बल्कि जॉन्डिस, जिसको हम पीलिया भी कहते हैं, उस बीमारी में भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। माना जाता है मकोई के पत्ते का काढ़ा बनाकर अगर सेवन किया जाए तो पीलिया जल्दी ठीक हो जाता है, यानी जॉन्डिस। रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ता है मकोई के सेवन से, और यहाँ तक कि आप बहुत सारी बीमारियों से बचे भी रहते हैं। अगर बुखार बार बार आता है तो इसका सेवन बहुत फ़ायदेमंद है। इसके पत्तों का काढ़ा बनाया जाता है या फिर चूर्ण बनाकर सेवन किया जाता है। मुंह में छाले की शिकायत बार बार हो रहा हो तब भी इसके पत्तों को चबा कर खाएं तो मुंह के छालों से छुटकारा मिल जाता है। यहाँ तक कि दांतों की समस्या को भी दूर करता है मकोई के पत्ते। लेकिन इसका नुकसान भी है। क्या है नुकसान? देखिए, जो प्रेग्नेंट महिलाएं हैं उनको इसका सेवन नहीं करना चाहिए। दूसरा, जिनको एलर्जी की समस्या है, खासकर स्किन की, उनको भी इसका सेवन नहीं करना चाहिए। तो ये तो थे मकोई के फ़ायदे, आयुर्वेदिक फ़ायदे। लेकिन अब हम तंत्र शास्त्र में मकोई के जड़ के बारे में बहुत विस्तार से बताया गया है, कैसे इसका उपयोग किया जाता है। तो आज हम वशीकरण के लिए कैसे आप मकोई के जड़ का प्रयोग करें, यही हम आपसे आज साझा करेंगे। तो चलिए वीडियो के अंत तक बने रहिए। तो आपको करना क्या है, पहला तो आपको किसी भी शुक्रवार के दिन आपको इस पौधे की जड़ को लाना है। पहले से देख कर रख लें कहाँ पर है। आप पास में एक बॉटल में जल ले लें और संभव हो, चूँकि शुक्रवार के दिन कर रहे हैं, वशीकरण के लिए कर रहे हैं, तो आपको अपने साथ इत्र लेकर जाना चाहिए। तो आप एक लोटा जल या बॉटल में जल है उसको डाल दें इस पौधे के जड़ में और एक दो बूंद या हाथों में लगाकर इत्र थोड़ा सा पौधे में लगा दें। फिर उनको प्रणाम करें और उनको कहें कि हम आपको ले जाना चाहते हैं वशीकरण का प्रयोग के लिए। और जब भी इसका प्रयोग, प्रयोग करें, सच्चे रिश्तों के लिए करें, बेवजह किसी का इस्तेमाल करने के लिए मत कीजिएगा। तो इस पौधे का जड़ आप लेकर आ जाएं। अब इस जड़ को लाकर आप शुद्ध जल से धो लें, फिर गंगा जल से शुद्ध कर लें, इसके बाद उसको सुखाकर पीसकर इसका पाउडर बना लें। और इस पाउडर को बनाना है दूसरा, आप जिस व्यक्ति को बस में करना चाहते हैं उसके, उस व्यक्ति के बाएँ पैर की थोड़ी मिट्टी लेनी है। कैसे लेंगे? अब आप अपनी पत्नी को बस में करना चाहते हैं, लव को चाहते हैं, आप पति को चाहते हैं, या घर में कोई भी परिवार का सदस्य उसको चाहते हैं बस में करना, तो बाएँ पैर की मिट्टी का मतलब उसके बाएँ पैर का, यानी लेफ्ट, राइट नहीं लेफ्ट, उस पैर का चप्पल जूता ही ले लें और किसी साफ कागज़ वगैरह पर उसके जो गंदे गर्दे होते हैं, धूल वगैरह, उसको झाड़ लें, वही हो गया। अब इस जो आपने पाउडर बनाया है मकोई के जड़ को, इसके साथ मिक्स करें। इसके साथ ही आपको अपामार्ग की जड़ चाहिए और इसका भी आपको इसी विधि से जड़ को सुखाकर उसका पाउडर बना लेना है और उसमें मिला लेना है। अब मिलाने के बाद आप जिसको बस में करना चाहते हैं, सामने स्क्रीन पर एक मंत्र है, मंत्र में अमुक स्थान पर जिसको बस में करना चाहते हैं उसका नाम बोलिएगा और इस मंत्र को आप कम से कम सत्रह बार या छब्बीस बार बोलिए। याद रखिए, अमुक के जगह उस व्यक्ति का नाम बोलना है और इस मंत्र को पढ़ना है सत्रह या फिर छब्बीस बार। इसके बाद मंत्र पढ़ने के बाद आप इस भस्म पर हल्का सा फूंक मारिए, जोर से मत मारिएगा वरना वो उड़ जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, किसी भी शुक्रवार या शनिवार के दिन इस भस्म को उस व्यक्ति के ऊपर, माथे पर या कभी बैठा हुआ है कुछ कर रहा है उसके ऊपर डाल दें। वो आपके बस में हो जाएँगे, आपके साथ रहना चाहेगा, आपको सुनना पसंद कर, करेगा। तो ये प्रयोग करें। और एक और महाप्रयोग किया जाता है, इसमें आपको कोई मंत्र नहीं जपना, सिर्फ आपको जो काली मकोई है इसके पेड़ का जड़ का पाउडर लेना है, अलग से आप थोड़ा सा रख लीजिएगा। और फिर किसी भी मीठी वस्तु में मिलाकर अगर किसी को खिला दे तो वशीकरण होता है। किसी भी चीज़ में, चाय में भी मिला सकते हैं आप और उनको खिला दें। किस दिन खिलाएंगे? किसी भी मंगलवार के दिन खिलाइएगा। तो जो भी प्रयोग करें, बेवजह किसी को परेशान करने के लिए मत कीजिएगा। हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें, इससे फ़ायदा हो तब अपनों से भी शेयर कीजिएगा और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखिएगा। धन्यवाद, हम फिर मिलेंगे।